हाँ तो dear students, good morning. Class tenth subject आपका सोशल साइंस। सोशल साइंस में हम जो हमारी भूगोल का सेवन्थ लेसन करने जा रहे हैं, जो हमारा लास्ट लेसन है। भूगोल के हमारे कंप्लीट हो गए हैं सारे लेसन। आज हम इसका लास्ट अध्याय कर रहे हैं। ये लेसन बहुत ही इजी है, बस थोड़ा सा आपको समझने की ज़रूरत है। पूरा लेसन थोड़ा समझते ही आपको कवर हो जाएगा। तो इसमें है जो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएँ, लेसन का नेम है ये, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएँ। अर्थव्यवस्था पता ही होगा तुम्हारे को, जो हमारी अर्थव्यवस्था है, जो पैसे हैं, अर्थव्यवस्था कैसी है हमारी, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था जीवन रेखाएँ है क्या ये। तो देश का देश का पचानवे प्रतिशत व्यापार समुद्र द्वारा ही होता है। हमारा जो रा, अर्थ, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था है, तो इसका जो व्यापार होता है ये ये किसके द्वारा होता है? समुद्र द्वारा। कितना? पचानवे प्रतिशत व्यापार समुद्रों द्वारा ही होता है। और भारत की जो ये समुद्री जो तटीय लगती है, तटीय जो अपनी समुद्री तटीय रेखा है ये, इसकी लंबाई कितनी दे रखी है? जो अपना समुद्र में जो है ये पूरा ये सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर लंबी समुद्र तटीय रेखा, जो ये रेखा है ना हमारा, जो इसके साथ जो हमारी बंदरगाहें लगी हुई है, जैसे कांडला हो गया, मुंबई, मारमा गोवा, न्यू मंगलोर, कोची, चेन्नई, तूतीकोरिन, और जैसे विशाखापट्टनम, पारादीप, कोलकाता, हल्दिया, ये ये कितने हैं? ये बंदरगाह बोलते हैं, इनके ही माध्यम से हमारा व्यापार होता है। ये ये कितनी है? मुख्य बारह मानते हैं और एक सौ इक्यासी मध्यम है, छोटे पतन है ये, जो छोटे पतन है, ये छोटी जो बंदरगाहें हैं, मुख्य तो हमारी ये बारह या तेरह ही आती है, जो मैंने आपको बताई है, जो कांडला वगैरह मुंबई, ये ये मुख्य है। और इनके अलावा एक सौ इक्यासी और है ये, जो मध्य में छोटी है, इनके द्वारा भी हमारा व्यापार होता है ये। और जो देश का जो व्यापार होता है ये ज़्यादातर किसके माध्यम से होता है? समुद्रों के द्वारा। कितने परसेंट होता है? पचानवे प्रतिशत होता है ये। देश की जीवन रेखाएं, परिवहन और संचार के आधुनिक साधनों साधन जो लोगों को एक स्थान से दूसरे स्थान लाते हैं और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सहायता करते हैं। देखो, ये पता ही आपको, जिस देश में परिवहन और संचार के आधुनिक साधन क्या है अच्छे होते हैं, वहाँ पर क्या है उस देश की अर्थव्यवस्था भी बहुत ही अच्छी होती है। जापान में देख लो आप, जापान में अर्थव्यवस्था बहुत अच्छी है, एक विकसित देश है और हमारा विकासशील है, क्योंकि वहाँ पे जो संचार के साधन है, परिवहन के साधन है, वहाँ पर बहुत अच्छा ही अच्छे हैं, हमारे यहाँ पे नहीं इतने।
<clears throat> तो क्या है परिवहन और संचार के आधुनिक साधन जो लोगों को एक दूसरे के पास लाते हैं, ये पास तो लाते हैं, परिवहन के साधन होते हैं, जैसे आवागमन के लिए प्रयोग किया जाता है, संचार के साधन से भी क्या है पास लाते हैं, हमारे कॉन्टैक्ट करवाते हैं। और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय क्या होता है पता है, जो अपने ही राष्ट्र के अंदर हो, इंडिया के अंदर हो, और अंतर्राष्ट्रीय क्या होता है जो बाहर के देशों के साथ व्यापार में सहायता करते हैं। तो क्या परिवहन के साधन <clears throat> जो मनुष्य तथा सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं, जैसे रेल, वायु तथा जल परिवहन, ये सारे क्या है परिवहन के साधन है ये। तो परिवहन के साधन तीन <clears throat> प्रकार में बांटा गया है इनको, स्थल, जल, वायु। स्थल में कौन कौन से आते हैं? सड़कें जो आती है, सड़कें किसमें आती हैं? स्थल में, जो जैसे बस वगैरह, ट्रक वगैरह, रेल वगैरह, जो पाइपलाइन, ये कहाँ पे बनाई जाती है? स्थल पे बनाई जाती है। जल में आंतरिक जल परिवहन, आंतरिक जल परिवहन जानते हो आप? आंतरिक जल परिवहन वो परिवहन होते हैं जो हमारे भारत के अंदर ही व्यापार होता है, बाहर के देशों में ना हो। आंतरिक, अगर जो नौका है, जैसे कोई भी क्या है <clears throat> नाव वगैरह, समुद्री जहाज़ वगैरह, अगर जो व्यापार करती है, आंतरिक जल परिवहन वही होता है कि हमारे देश के अंदर ही करेगी, बाहर नहीं जाएगी। और समुद्री परिवहन क्या होता है? समुद्री परिवहन वो होता है जब हम क्या दूसरे देशों के साथ व्यापार करते हैं, जैसे चीन के साथ हो गया समुद्र के द्वारा, अगर समुद्र के द्वारा चीन के नहीं जाएंगे इधर ये, जैसे और इसके साथ जितने भी क्या है लगते हैं हमारे समुद्री तटरेखा के साथ जितने देश लगते हैं क्या है वहीं पर। और वायु क्या है घरेलू विमान, घरेलू विमान जानते होंगे जो केवल क्या है इंडिया के अंदर ही घूमे, जैसे दिल्ली से <clears throat> कोलकाता वगैरह ऐसे, उसको बोलते हैं घरेलू विमान। और अंतर्राष्ट्रीय सेवा क्या होती है, जब क्या है हमारा विमान क्या है <clears throat> इंडिया से अमेरिका जाता है, जापान जाता है, वो अंतर्राष्ट्रीय सेवा होती है। तो स्थल में पता लग गया, जल में पता लग गया, वायु में पता लग गया आपको। तो ये संचार के साधन हो, ठीक है। वे साधन जो सूचना क्या है, समाचार, संवाद को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। संचार के साधन कौन से होते हैं? जो हमारी सूचनाएं होती है, जो समाचार होते हैं, <clears throat> वो होते हैं संचार के साधन। जैसे पत्र हो गया, रेडियो, टीवी, टेलीफोन और क्या मोबाइल हो गया, ईमेल आदि, ये है संचार के साधन हमारे। तो संचार के साधन पता लग गया आपको। अब आते हैं स्थल परिवहन। सर्वाधिक स्थल <clears throat> जल वाले देशों में से एक भारत है। भारत में सड़क परिवहन रेल से पहले प्रारंभ हुआ था। देखो ये स्थल परिवहन क्या होता है, सर्वाधिक सड़क जल जो <clears throat> वाले देशों में से एक भारत है। सबसे पहले क्या है, सड़कों का निर्माण हुआ था अपने यहाँ पे, और फिर रेल मार्ग का हुआ था ये। भारत में सड़क परिवहन रेल से पहले प्रारंभ हुआ था ये। रेल की अपेक्षा सड़क परिवहन के लाभ, देखो ये रेल परिवहन में क्या है और सड़क परिवहन में क्या है लाभ। तो कम निर्माण लागत, अगर जो हम सड़कें बनाते हैं इसका निर्माण करते हैं सड़कों का तो इसमें जो निर्माण करते हैं इसमें क्या लागत कम आती है। अगर रेलवे लाइनें बिछाते हैं तो उसमें क्या है, लागत बहुत आती है। तो इसलिए जो सड़क सड़क परिवहन में जो क्या है, कम निर्माण में क्या है, सड़कें बिछ जाती है और रेल लाइनों में अधिक पैसे क्या है, खर्च होते हैं। उबड़ खाबड़ भूभाग पर भी सड़कें बनाई जा सकती है। अब लगा लो पहाड़ी क्षेत्र आ गया या उबड़ खाबड़ कहीं पर भी कोई और जगह आ गया, पठारी भाग कुछ भी लगा लो, वहाँ पे क्या है, सड़कें बनाना आसान है। परंतु वहाँ पर जो रेल लाइनें बिछाना क्या है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि वहाँ पे रेल लाइनें बिछाएँगे तो क्या है, <clears throat> हमारे जो क्या है, ज़्यादा खर्च आएगा। कम व्यक्तियों तथा कम दूरी के लिए कम खर्चीली है ये जो सड़क परिवहन है। ये देखो कम व्यक्ति भी जा सकते हैं। अगर रेल परिवहन में क्या होगा, व्यक्ति ज़्यादा होने चाहिए, इसमें कम भी क्या है ये ले जा सकती है। और कम दूरी के लिए अगर रेल चलेगी तो क्या कम दूरी के लिए जा सकती है, छः किलोमीटर के लिए जा सकती है, दस किलोमीटर के लिए क्या रेल जा सकती है? रेल के लिए क्या ज़्यादा दूरी चाहिए और अधिक व्यक्तियों की ज़रूरत होती है, और ये क्या ज़्यादा खर्चीली होती है जो रेल होती है। और इसमें जो खर्चा कम आता है, हमारा सड़क परिवहन होता है ना, इसमें बिल्कुल ही क्या है कम खर्चा आता है। यह घर घर सेवाएँ उपलब्ध करवाता है। ये घर घर मीन्स क्या होता है, सड़क हमारे के आजकल देखा हो आपने जो सड़कें बनी होती है ये घर घर तक बनी होती है। <clears throat> और रेल लाइनें तो आपको कहीं कहीं मिलेगी, तथा सामान चढ़ाने और उतारने की लागत भी कम आती है। और इसमें क्या सामान जो चढ़ाते हैं या उतारते हैं उसकी लागत भी बहुत ही कम आती है। सड़कों का जो वर्गीकरण होता है वो देखो <clears throat> किस आधार पर बांटा गया है। स्वर्णिम चतुर्भुज महा <clears throat> राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग, <clears throat> राज्य राजमार्ग, जिला मार्ग, अन्य सड़कें, सीमांत सड़कें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग चारों महानगरों को जोड़ता है। ये चारों महानगर तो आपको पता ही होगा कौन कौन से हैं। चारों महानगर ये दिल्ली हो गया, चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, कोलकाता, ये चारों को जोड़ता है ये जो चतुर्भुज है ना महाराजमार्ग ये। और इस परियोजना के तहत दो गलियारे हैं, तो क्या है कौन कौन से है ये, उत्तर दक्षिण और पूर्वी पश्चिम, श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी और सिलचर से लेकर पोरबंदर तक। यहाँ पर इसमें क्या है दो गलियारे बने हुए हैं ये। अब आता है हमारा राष्ट्रीय राजमार्ग। राष्ट्रीय राजमार्ग कौन से, ये देश के दूरस्थ भागों को जोड़ते हैं। दूरस्थ मीन्स क्या, जो दूर दूर के भाग होते हैं उनको जोड़ते हैं ये राष्ट्रीय राजमार्ग होते हैं ना, जो क्या है देश के दूरस्थ भागों को जोड़ते हैं। दिल्ली और अमृतसर के बीच एक ऐतिहासिक शेर शाह सूरी मार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक के नाम से जाना जाता है ये। इसमें ये कहा गया है जो दूर दूर के जो भाग होते हैं, दूर दूर के जो स्थान होते हैं उनको जोड़ा जाता है ये। और इसमें एक का नाम बता रखा है, ये ऐतिहासिक है, ये शेर शाह सूरी के नाम पर है ये, जिसको क्या <clears throat> राजमार्ग संख्या एक के नाम से जाना जाता है ये। राज्य राजमार्ग कौन से हैं, ये राज्यों की राजधानियों को जिला, जो राज्य की राजधानियाँ होता है, जिले होते हैं, जिले तो पता ही होगा तुम्हारे, मुख्यालयों से जोड़ते हैं ये। ये राज्यों की राजधानियों को, राज्य की जो राजधानी होती है और जिलों, जिला मुख्यालय से जोड़ते हैं। इनकी व्यवस्था तथा निर्माण का कार्य पीडब्ल्यूडी क्या करता है, उनके हाथ में होता है उसका जो। अब आती है जिला मार्ग। ये जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ती है और इनकी व्यवस्था का दायित्व जिला परिषद का है। जो जिला परिषद होता है ना, इसके हाथ में होता है इसका जो ये व्यवस्था जो। अन्य सड़कें, इसमें वे सड़कें आती है जो गाँव को शहरों से जोड़ती होगी। देखा होगा आपने जो जो शहरें और शहरों और गाँवों को जोड़ती है सड़कें, उनको बोलते हैं सड़कें। तो क्या है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना के तहत इन सड़कों का क्या है विकास को क्या है प्रोत्साहन मिला है। कौन सी? प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना के तहत इनका क्या है ज़्यादा विकास हुआ है। अब आता है आपकी सीमांत सड़कें। ये बहुत ही ज़्यादा क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमावर्ती क्षेत्रों को ये सड़कें जोड़ती है। उत्तर पूर्वी पता ही होगा तुम्हारे को इंडिया में कौन सा हिस्सा है, तो इनको क्या आपस में जोड़ती है। सीमा सड़क <clears throat> सीमा सड़कों को क्या आपस में जोड़ती है, क्षेत्रों की सड़कें जोड़ती है। सीमा सड़क संगठन जिनका निर्माण और रखरखाव कौन करता है, ये <clears throat> इनके द्वारा ही किया जाता है। ये क्या है, ज़्यादातर काम कब आती है, जब सैनिकों को क्या है भोजन वगैरह सामग्री वगैरह जो पहुंचाने के लिए क्या है इन सड़कों का ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। तो आपको बंदरगाहों का पता लग गया है कि जो कांडला है, मुंबई है, मारमगो है, न्यू मंगलोर है, कोची, चेन्नई, तूतीकोरिन और विशाखापट्टनम, पारादीप, कोलकाता, हल्दिया, इनसे क्या है हमारा मुख्य व्यापार होता है ज़्यादातर। और एक सौ इक्यासी और है इसके अलावा, एक सौ इक्यासी और इसके अतिरिक्त। अब आता है भारतीय सड़क परिवहन समस्या से ग्रसित है कि छह समस्याओं का वर्णन कीजिए। जो भारतीय सड़क है इनमें छह समस्याएं कौन कौन सी है। नंबर एक समस्या क्या आ रही है हमारे सड़क परिवहन के अंदर, जो यात्रियों तथा वाहनों की संख्या को देखते हुए, जो हमारे क्या यात्री और वाहनों की संख्या को देखते हुए भारत में जो सड़कें हैं वो बहुत कम है। यात्री बहुत है, जनसंख्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, वाहन भी ज़्यादा है, परंतु सड़कों का निर्माण है वो बहुत ही कम हुआ है। हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम, ज़्यादा सड़कें नहीं है। और देश की आधी से अधिक सड़कें कच्ची है। आपने देखा होगा आसपास के गांव में कैसे भी देख लो, जो सड़कें क्या कच्ची है। और जब बारिश वगैरह होती है तो पूरा जो रास्ता है वो पानी से भर जाता है और भूमि क्या है दलदली हो जाती है। अभी भी देख लो राष्ट्रीय महामार्गों की संख्या कम है ये, और इसके अतिरिक्त ये भीड़ भाड़ वाले नगरों में से होकर गुजरते हैं। देखो जो राष्ट्रीय <clears throat> महामार्ग है इनकी संख्या कम है और ये गुजरेंगे तो कहाँ से, जो भीड़ भाड़ वाले नगर हैं वहाँ से गुजरते हैं, बाहर से नहीं जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ये। इनके पुल तथा मोड़ भी तंग है, जो पतले पतले हैं, जो पुल और मोड़ मोड़ है ना ये ये ज़्यादा क्या है वाइड नहीं, चौड़े नहीं है, तंग है ये।
आगे आता है कि भारत की सड़कें एक अन्य समस्या यह है कि इन सड़कों पर आपातकालीन क्या स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव है तथा पुलिस सुरक्षा की उचित व्यवस्था नहीं है। देखो भारतीय सड़कों की है जो ये, वहाँ पर क्या है, आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाएँ नहीं है, हॉस्पिटल वगैरह कोई भी नहीं है वहाँ पे। अगर जी कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, ना क्या है पुलिस प्रशासन का कोई इतना प्रबंध है वहाँ पे। पक्की सड़कों के निर्माण में प्रयोग होने वाली सामग्री उत्तम कोटि के न होने के कारण अथवा आवश्यकता के कम सामग्री का प्रयोग होने के कारण सड़कें जल्दी ही टूट फूट जाती है। जब क्या है जो सड़कों का निर्माण करता है ठेकेदार ऐसे होते हैं कि उसमें अच्छी सामग्री नहीं लगाते, और जब बारिश वगैरह आती है तो ये सड़कें क्या है पानी में, पानी से जल्दी टूट जाती है, गड्ढे वगैरह बन जाते हैं। और दूसरा ये कि भारतीय सड़कों पर जाम लगने की समस्या भी बहुत गंभीर है कि जो भारतीय सड़कें हैं उनमें जाम बहुत ज़्यादा लगते हैं। जाम लगने से क्या होते हैं, लोगों को ज़्यादा परेशानी होती है, ट्रैफिक वगैरह क्या है बहुत ज़्यादा क्या है भीड़ भड़ाका हो जाता है, लोगों को क्या है निकलने में बड़ी दिक्कतें आती है, लोगों को बहुत ज़्यादा जाम में रुका, रुकना पड़ता है। और आता है कि इसके अंदर हम देखेंगे कि आधुनिक समय में संचार के साधनों की महत्ता का वर्णन कीजिए। व्यापार, व्यापार पढ़ लिया हमने, कृषि के द्वारा, सांस्कृतिक विकास, शिक्षा, मनोरंजन, ये भी इसमें आते हैं हमारे आधुनिक समय में संचार के साधनों की। तो व्यापार क्या है, संचार साधनों द्वारा अभाव क्षेत्रों और वस्तुओं के भाव की जानकारी मिलती है। देखो संचार साधनों के द्वारा संचार के साधन होते हैं, रेडियो वगैरह होते हैं। जब अभाव क्षेत्र होते हैं, जिन क्षेत्रों में नहीं होते हैं, वस्तुओं के भावों की जानकारी मिल जाती है। तो क्या है हमारे को उन पे पता लग जाता है, सूचना से पता लग जाता है कि वस्तुओं के भाव क्या है। अगर हमारे को भाव जानना है किसी मंडी का तो हम क्या रेडियो पे या टीवी पे पता लगा लेते हैं। फलस्वरूप व्यापार में वृद्धि होती है। इसके अतिरिक्त टीवी, रेडियो, समाचार पत्र आदि में दिए गए विज्ञापनों से भी व्यापार को बहुत ही अधिक बढ़ावा मिलता है। कृषि में देखो ये कृषि कैसे, कृषि में कैसे बढ़ावा देता है संचार के साधन, कृषि कैसे ज़्यादा होती है। टीवी, रेडियो आदि पर विभिन्न कृषि कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाते हैं। आपने देखा होगा किसान चैनल, ऐसे कोई चैनल होते हैं जो क्या है किसानों को कृषि के बारे में जानकारी देते हैं। इनमें किसानों की नई कृषि तकनीकों की जानकारी दी जाती है, भी कैसी खेती करनी चाहिए, कौन से क्या है बीज बोने चाहिए, मौसम कौन सा अच्छा रहेगा, बारिश कब होने वाली है, अच्छी किस्म के बीजों का प्रयोग, ये दिया जाता है इसके अंदर। आगे आते हैं कि सांस्कृतिक विकास, संचार <clears throat> क्या संचार साधनों से हमें विभिन्न संस्कृतियों के अच्छे तत्वों का पता चलता है। देखो जो सांस्कृतिक विकास होता है, संचार के साधन होते हैं टीवी वगैरह, तो हम क्या है राजस्थान की संस्कृति को जान लेते हैं, गुजरात की संस्कृति को जान लेते हैं, ठीक है, इससे हमारे क्या संस्कृति का पता लग जाता है। ये शिक्षा, जनसंचार के साधन विभिन्न प्रकार के शिक्षा कार्यक्रम प्रसारित करते हैं। शिक्षा मीन्स क्या होता है, भी कैसे बच्चों को शिक्षा देनी चाहिए, विद्यार्थियों को उनकी विभिन्न विषयों संबंधी समस्याओं के समाधान उनके बारे में भी बताया जाता है। टीवी पे, रेडियो पे, फ़ोन पे क्या विद्यार्थियों को शिक्षा दी जाती है। अगर उनको कोई डाउट वगैरह हो, वो डाउट क्लियर कर सकता है। मनोरंजन, आपको पता ही है कि टीवी के द्वारा, फ़ोन के द्वारा हमारा मनोरंजन हो जाता है, टाइम पास कर लेते हैं।
अब आता है सामाजिक मेलजोल। पत्र, टेलीफोन आदि निजी संचार के साधन द्वारा लोग आपसी विचारों का आदान प्रदान करते हैं। फ़ोन के द्वारा लगा लो, हम बात करते हैं, टीवी के द्वारा, रेडियो के द्वारा, कुछ भी लगा लो आप। तो क्या है, निजी संचार के जो साधन होते हैं, इससे लोगों का क्या है, भाईचारा ज़्यादा बढ़ता है ये। लोगों का जो आपसी प्रेम भाव है बढ़ता है ये। अब आता है कि जो पर्यटन उद्योग है ये, उसका क्या महत्व है ये? भारत के लिए पर्यटन उद्योग का क्या महत्व है? पर्यटन तो जानते होंगे, तो पर्यटक आते हैं तो हमारे देश की क्या है, अर्थव्यवस्था बढ़ती है, पर्यटक आएँगे तो अगर जी, ठीक है। तो पर्यटन उद्योग राष्ट्रीय एकता की भावना को बढ़ाता है, इसमें क्या राष्ट्रीय एकता की भावना बढ़ती है और अंतर्राष्ट्रीय सूझबूझ को विकसित करता है ये। और इसमें क्या है, भारत में डेढ़ करोड़ से भी अधिक लोग प्रत्यक्ष रूप से क्या पर्यटन उद्योग से जुड़े हुए हैं। इस प्रकार ये उद्योग है बहुत बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार प्रदान करता है। जो पर्यटन उद्योग में कितने लोग लगे हुए हैं, ये डेढ़ करोड़ से भी ज़्यादा लोग लगे हुए हैं। इससे क्या है, लोगों को रोजगार दिया है उसने। भारत में प्रति वर्ष 26 लाख से भी अधिक के विदेशी पर्यटक आते हैं। कितने आते हैं? 26 लाख से भी अधिक भारत में आ जाते हैं हर साल। इससे देश को अरबों रुपयों की विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है, जो हमारी क्या है, अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में सहायक होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये लेसन पूरा कवर हो गया होगा। Thanks watching for video.